हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज मैं छोले की रेसिपी या Kabuli chana बनाने जा रही हूँ। तो उसके लिए मैंने 200 ग्राम काबुली चने लिए थे, उसको आठ घंटे धुल करके आठ घंटे भिगो दिया था। और अभी आधे घंटे पहले एक tea bag डाला है और मैं tea bag अभी उबालते के पहले इसको निकाल लूँगी। मैं मुझे बहुत डार्क कलर नहीं ला रही हूँ। अगर आपको डार्क ब्लैक कलर चाहिए तो आप उबालते समय tea bag इसमें पड़ा रहने दे सकते हैं। तो थोड़ा सा निचोड़ लिया है, हल्का सा कलर आ जाएगा और थोड़ा सा फ्लेवर भी आ जाएगा। और डालेंगे तेज पत्ता है, दालचीनी है, लवंग है, काली मिर्च, छोटी इलायची और बड़ी इलायची। डालेंगे हल्दी, नमक और इसको चलिए अब थोड़ा और पानी ऐड कर रही हूँ और इसको हम उबाल लेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो लगभग प्रेशर आने के बाद 10-15 मिनट लग जाता है। तो जब तक हमारे छोले उबल रहे हैं, प्याज को फाइन चॉप कर लेंगे। तीन टमाटर है, टमाटर को भी बारीक काट लेंगे। आप चाहें तो प्यूरी भी बना सकते हैं। दस बारह लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी में एक साथ ही। पिसे मसालों में मैंने लिया है धनिया पाउडर है, जीरा है, लाल मिर्च है, काश्मीरी मिर्च ज़्यादा ली है, गरम मसाला है और ये छोला मसाला है। किसी भी ब्रांड का छोला मसाला आप ले सकते हैं। छोला चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये सॉफ्ट हो गया है काफ़ी। अब चलिए तड़का देंगे। तो तेल मैंने दो ढाई टेबल स्पून लिया है कढ़ाई में और गरम हो रहा है। तब ये प्याज भी मैंने चॉप कर लिया था, टमाटर भी मैंने चॉप कर लिया था, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को पीस लिया था। तेल गरम हो जाए तो उसमें जीरा और साबुत दो लाल मिर्चें डालेंगे और फिर प्याज डालेंगे और फिर उसको प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक हमें उसको फ्राई कर लेना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। और प्याज फ्राई हो जाए तो डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी दो तीन मिनट फ्राई कर लेना है। इस समय हम फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। और फिर सारे मसाले, पिसे मसाले जो हमने लिए थे सारे ऐड कर देंगे। और इस समय थोड़ा आंच कम कर देंगे, मीडियम से लो पे ही रखेंगे। काली मिर्च थोड़ी सी, अगर आप काला कलर नहीं चाहते हो तो हल्दी ज़्यादा डालें और काश्मीरी मिर्च ज़्यादा डालें, काली मिर्च कम ऐड करें। और थोड़ा सा मसाले जल ना जाएँ तो थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो छोले का जो पानी है वही ऐड किया तो थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। मसाले को हम चार पाँच मिनट तक धीमी आंच में फ्राई कर लेंगे।
और ग्रेवी को थिक करने के लिए थोड़ा सा छोला लगभग दो कलछी डालेंगे और उसको उसी में मसाले के साथ हल्का सा मैश कर देंगे। और फिर अब बाकी में छोले भी डाल देंगे और इसको हम बॉयल होने देंगे। तो लगभग हम पाँच सात मिनट के लिए और बॉयल होने देंगे, जिससे कि छोले के अंदर सारे मसाले दाने दाने में अंदर घुस जाएँ। डालेंगे घी थोड़ा सा, थोड़े चाट मसाला डालेंगे। आप इसमें और खट्टा पसंद करते हो तो थोड़ा इमली का पल्प या इमली का रस भी ऐड कर सकते हैं, अनारदाने का बीज भी ऐड कर सकते हैं खटाई के लिए। हमारा छोला तैयार हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा घी और, अब मैं ऐसे ही घी ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च से तड़का डाल के भी ऐड कर सकते हैं। क्योंकि ये गर्म है तो घी इसमें मिल गया बढ़िया से। और इसको गार्निश करेंगे हरी मिर्चियों से और धनिया पत्ती से। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। Thank you for watching.